Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मैथमेटिक्स का Lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हमारे सेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए मैथ्स सब्जेक्ट का जो हमने चैप्टर की शुरुआत की थी दोस्तों, जिसका नाम है chapter number two multiplication and division of integers. तो आज हम इस चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं और पहला Lecture हम पढ़ने जा रहे हैं, जो कि अगेन एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट Lecture video होने वाला है। तो दोस्तों, आज का ये जो चैप्टर है बहुत ही ज्यादा सिंपल चैप्टर है। अगर बात किया जाए, मतलब अगर देखा जाए तो है तो सिंपल, लेकिन यार आप लोग सेवन स्टैंडर्ड में छोटे हैं तो शायद आप लोग को ये चीज़ जो है पहली बार लग रही होगी, तो थोड़ा सा हार्ड लग सकता है। लेकिन ट्रस्ट मी, ये इतना ज़्यादा सिंपल है कि यार अगर आपने एक बार भी देख लिया ना तो आपको इतना ईजी लगेगा कि आप बोलोगे कि यार इससे ईजी चीज़ दुनिया में है ही नहीं, ठीक है। और जैसे कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो चैप्टर की हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, ये सब चैप्टर्स हमने ऑलरेडी कंप्लीट कर दिया था बहुत पहले ही। आप सब जानते हो, जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनको शायद नहीं पता होगा, लेकिन जो पुराने स्टूडेंट जो पहले से जुड़े हुए हैं उन सभी को पता है दोस्तों कि हमने बहुत पहले ही हमारा पूरा मैथ्स का सिलेबस कंप्लीट कर दिया था। लेकिन मैंने जब प्लेलिस्ट चेक किया और आप लोग के कमेंट जब आ रहे थे तो मैंने देखा कि बीच बीच में क्या हुआ था कि कुछ इश्यूज के वजह से कुछ कुछ Lecture जो थे वो मिसिंग थे, ज़्यादा नहीं थे पूरे। अगर बात किया जाए जितने भी चैप्टर्स है आपके सोलह सत्रह चैप्टर्स है, उसमें से बाई चांस एक या दो कुछ लेक्चर्स मिसिंग थे। तो जो भी लेक्चर्स मिसिंग है वो हम लोग दोबारा से बना रहे हैं, उसमें से ये चैप्टर का पहला Lecture है। तो बाकी जो चीज़ें हैं वो तो हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। इसके लिए मैं बोलता हूँ कि प्लेलिस्ट को जरूर से चेक करते रहो, हर स्टैंडर्ड का हर सब्जेक्ट के वीडियोस वहाँ पर ऑलरेडी अवेलेबल है। और साथ ही में हमारे दो और चैनल है दोस्तों यूट्यूब पे, जिसका नाम है जे आर टॉक्स, जिसपे हम आपके लिए करियर गाइडेंस के वीडियोस डालते हैं। और बहुत जरूरी होता है करियर गाइडेंस, क्योंकि आपको पता होना चाहिए आईएएस ऑफिसर, आईपीएस ऑफिसर, ये सब चीज़ कैसे बना जाता है, डॉक्टर कैसे बनते हैं, इंजीनियर कैसे बनते हैं, क्या पढ़ाई करनी पड़ती है आगे। तो ये सब चीज़ की जानकारी हमने उस चैनल के अंदर वीडियोज़ बना के डाली है, जिसका नाम है जे आर टॉक्स। तो जाइए जे आर टॉक्स को विजिट कीजिए, चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया होगा तो कर लेना। और साथ ही में एक और नया चैनल है जे आर व्लॉग्स, जिसमें हम व्लॉगिंग करते हैं। अगर आपको व्लॉगिंग अच्छा लगता होगा किसी का देखना, तो हमने भी यार व्लॉगिंग की शुरुआत कर दी है, बहुत सारी बेहतरीन वीडियोस डाले हुए हैं, तो प्लीज जाके जे आर व्लॉग्स को विजिट कीजिए। चैनल के अंदर आपको चैनल के सेक्शन के अंदर वो दोनों जो चैनल है हमारे वो दिख जाएंगे, उसको जाके Subscribe कर देना, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस Video की, जो कि बहुत ज्यादा ईजी है। तो सबसे पहले देखो, चैप्टर का नाम क्या है, multiplication and division of integers. तो आज के इस Lecture में हम बात करेंगे Multiplication, ठीक है ना। Multiplication क्या होता है आप सभी लोग जानते होंगे, इसके पहले आपने सिक्स स्टैंडर्ड तक बहुत सारे मल्टीप्लिकेशंस पढ़े होंगे, ठीक है ना, मल्टीप्लिकेशंस किए भी होंगे। लेकिन मल्टीप्लिकेशंस में आपने नॉर्मली सीधा सीधा नंबर लिया होगा, यानी टेबल आपको अगर याद होगा तो फाइव सिक्स थर्टी होता है, सिक्स थ्री एटीन होता है, इस प्रकार आपने पढ़ा होगा। लेकिन यहाँ पे जो Multiplication है ये थोड़ा सा अलग है, क्योंकि यहाँ पे कुछ मल्टीप्लिकेशंस आने वाले हैं इस प्रकार से, जैसे कि फाइव है तो फाइव मल्टीप्लाई बाय माइनस फोर, इस प्रकार से नंबर आ गया। तो आप बोलोगे कि सर फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर तो पहले सुना था कि फाइव फोर होता है ट्वेंटी, लेकिन ये माइनस कहां से आ गया? और तो फाइव को माइनस फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा? तो ये क्या रूल है और इसमें क्या क्या चीजें होती हैं, बस इसको समझ लो। अगर आपने ये जो रूल्स अभी मैं लिखाऊंगा, चार रूल्स है इसके, बेसिक रूल है, बहुत ही सिंपल रूल है। ये चारों रूल्स अगर आपको समझ में आ गए तो ट्रस्ट मी दोस्तों, आज के बाद कभी भी आप एट्थ में चले जाओ, नाइन्थ, टेंथ, इलेवेंथ या फिर आप ट्वेल्थ पास कर लो, ग्रेजुएशन में चले जाओ, इंजीनियरिंग कर लो या फिर कोई भी पढ़ाई कर लो, ये चीज़ को आपको कभी परेशानी नहीं होगी, कभी भी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो अभी जो मैं रूल्स लिखाने जा रहा हूं इसको सबसे पहले समझ लो कि ये क्या बोलता है, रूल्स क्या बोलता है हमारा, इसको पहले समझ लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला रूल है कि अगर कोई भी एक प्लस वाला नंबर है, प्लस वाला नंबर आप समझते हैं, जैसे कि फाइव, ये क्या है, एक प्लस वाला नंबर है ना, इसमें नेगेटिव है क्या, इसमें माइनस फाइव लिखा है क्या मैंने, नहीं, ये प्लस वाला नंबर है। तो अगर कोई एक प्लस वाला नंबर मल्टीप्लाई होता है दूसरे प्लस वाले नंबर के साथ तो आंसर भी प्लस ही आएगा, यानी कि जो आंसर आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद वो भी प्लस में ही रहेगा। यह हमारा पहला रूल है। दूसरा रूल हमारा ये बोलता है कि अगर कोई प्लस वाला नंबर है और वो अगर एक माइनस वाले नंबर के साथ मल्टीप्लाई होता है तो आंसर जो आएगा वो आएगा माइनस, यानी कि जब भी दोनों में से कोई एक नंबर भी माइनस अगर होता है, दोनों नंबर में से कोई एक नंबर भी माइनस के साथ होगा, माइनस के साथ मतलब जैसे कि प्लस वाला नंबर फाइव हो गया मल्टीप्लाई बाय माइनस मतलब माइनस फोर, इस प्रकार से अगर कोई नंबर लिखा है तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो भी आंसर आएगा, जैसे फाइव फोर क्या होता है दोस्तों, ट्वेंटी होता है। और हमारा रूल क्या बोलता है कि कभी भी दोनों में से कोई एक नंबर में माइनस में है तो आंसर भी माइनस आएगा, यानी कि इसका आंसर क्या आएगा, माइनस ट्वेंटी आएगा, सिर्फ ट्वेंटी नहीं आएगा, क्या आएगा, माइनस ट्वेंटी। बहुत ज्यादा सिंपल है, ठीक है। आगे एग्जांपल्स पूरा सॉल्व करके दिखाऊंगा, लेकिन पहले इसको समझ लेते हैं हम लोग। तीसरा जो रूल है बहुत ही सिंपल रूल है कि अगर हमारा एक माइनस है, पहला वाला माइनस है और दूसरा वाला प्लस है, यानी पहला नंबर जो है माइनस में है, दूसरा वाला प्लस में है, तो भी हमारा आंसर माइनस में ही आएगा। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने बोला था कि अगर दोनों में से कोई भी एक माइनस भी होगा तो भी हमारा आंसर माइनस में आएगा, ठीक है। अब चौथा रूल ये बोलता है कि अगर दोनों के दोनों नंबर माइनस में है, यानी ये भी माइनस में है, मल्टीप्लाई हो रहा है, ये भी माइनस में, तो आंसर हमारा क्या आएगा, इस बार प्लस में आएगा, क्योंकि माइनस और माइनस जब आपस में मिलते हैं और मल्टीप्लाई होता है तो ये माइनस और ये माइनस आपस में मल्टीप्लाई होकर क्या बना देता है, प्लस बना देता है। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे माइनस थ्री एक नंबर है, मल्टीप्लाई बाय माइनस फोर एक नंबर है, तो दोनों के दोनों नंबर क्या है, माइनस माइनस है, तो ये माइनस ये भी माइनस, पर आंसर क्या आएगा, सबसे पहले आपको नंबर्स को मल्टीप्लाई करना है, माइनस प्लस जो भी है उसको भूल जाओ, पहले पहले नंबर क्या है, थ्री और फोर, थ्री फोर का कितना होता है, ट्वेल्व होता है, थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर ट्वेल्व होता है, लिख दिया। अब साइन क्या आएगा, प्लस आएगा कि माइनस आएगा उधर पे, तो जैसे मैंने बोला कि अगर दोनों माइनस है तो हमारा आंसर प्लस में आएगा, तो ये ट्वेल्व वैसे का वैसे ही रहेगा, इधर पे माइनस हम नहीं डालेंगे। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो these are the basic rules, ये आप लोग आज पढ़ रहे हो लेकिन आपको जिंदगी भर के लिए काम आएगा। जब जब आप मैथमेटिक्स पढ़ोगे या फिर जब जब आपको ऐसा सामना करना पड़ेगा मैथ्स का, तो आपको ये चीज कभी भी परेशानी नहीं करेगा, कभी भी डाउट आपको नहीं आएगा, ठीक है। तो यही था बेसिक रूल। अब ये तो आपको समझ में आ गया। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स आपको मैं कुछ नंबर्स लेके बताता हूँ। बहुत ज़्यादा सिंपल है यार, इतना सिंपल तो मतलब मुझे ऐसा पढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा सिंपल लग रहा है एक्चुअल में देखा जाए तो, क्योंकि यार हम लोग का हमने इंजीनियरिंग वगैरह की है तो यार ये सब चीज़ हमारे लिए मतलब बहुत ही ज़्यादा सिंपल लगता है। मतलब एक्चुअली हमारे लैंग्वेज में हम बोलते हैं तो यार चिंदी है, चिंदी, मतलब बहुत चिंदी है यार, मतलब इतना सिंपल है कि आप लोग अगर समझ जाओगे तो आप भी जब एक साल के बाद, दो साल के बाद जब हायर स्टैंडर्ड में जाओगे, एट नाइन्थ में जाओगे, तो आप बोलोगे क्या यार ये मैथ्स है क्या यार, इतना ईजी मैथ्स होता है क्या, ऐसा बोलोगे। तो यार ट्रस्ट मी, कोई भी चीज़ मैथ्स एक्चुअल में ईजी सब्जेक्ट होता है, लोग उसको हार्ड बना देते हैं। क्यों? क्योंकि वो कंसेप्चुअल नॉलेज को पढ़ते नहीं है, बेसिक रूल उनको पता ही नहीं होता है। तो अगर आपको किसी भी चीज़ का बेसिक रूल पता है तो आपको कभी भी कोई परेशानी नहीं होगी, कोई भी टाइप का क्वेश्चन पूछने तो मैथमेटिक्स में, करेक्ट है, ये आप एग्री करते होगे। इसीलिए हमारा चैनल का मकसद यही है, चाहे कोई भी स्टैंडर्ड हो, हम लोग प्रोवाइड करते हैं आपको कंसेप्चुअल नॉलेज, ताकि आपको सिर्फ उस स्टैंडर्ड के लिए नहीं, आगे आने वाले स्टैंडर्ड्स के लिए भी आपको काम आएगा। ठीक है, तो चलिए ये तो आपको समझ में आ गया होगा बेसिक रूल। अब कुछ एग्जांपल ले लेता हूं। लेट सपोज कि मैं एक नंबर ले लेता हूं फाइव मल्टीप्लाई बाय फाइव, कितना आ जाएगा आंसर बताओ? Five multiply by five is nothing but twenty five, और ये प्लस आएगा कि माइनस आएगा? प्लस ही आएगा, क्योंकि दोनों में से कोई भी नंबर माइनस नहीं है, दोनों में से कोई भी नंबर निगेटिव नहीं है, दोनों के दोनों पॉजिटिव है, तो पॉजिटिव मल्टीप्लाई बाय पॉजिटिव यानी plus multiply by plus is plus. ये हमने बेसिक रूल पढ़ा था, तो इसका आंसर डायरेक्ट पच्चीस आ गया। अब एक और एग्जांपल ले लो। लेट सपोज आपको क्वेश्चन पूछा है five multiply by minus four, five multiply by minus four, तो इसका आंसर क्या आएगा? तो जैसे कि आप देख सकते हो कि एक पॉजिटिव है, दूसरा नेगेटिव है, ठीक है। तो आपको ये तो पता है कि फाइव मल्टीप्लाई बाय फोर करूंगा तो ट्वेंटी आएगा, ये तो पता है, लेकिन ट्वेंटी क्या आएगा, प्लस ट्वेंटी आएगा कि माइनस ट्वेंटी आएगा? तो आप देखोगे कि दोनों में से एक के पास है माइनस, तो जब भी दोनों में से एक के पास माइनस रहता है तो आंसर भी माइनस में आता है, यानी आंसर क्या आएगा, माइनस ट्वेंटी। आंसर क्या आएगा, माइनस ट्वेंटी आएगा। वैसे एक और एग्जाम्पल है, तीसरा एग्जाम्पल, ठीक है, जैसे कि एक नंबर है मेरा माइनस सिक्स, ठीक है, पहला नंबर है माइनस सिक्स यानी माइनस वाला है, नेगेटिव वाला है। अब इसको मुझे मल्टीप्लाई करना है पॉजिटिव नंबर सेवन के साथ, ठीक है। तो आप देखोगे यहाँ पे तो पहला नंबर माइनस में है, दूसरा नंबर प्लस में है। तो पहले तो हमें क्या करना होता है, नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई करना होता है, तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय सेवन होता है फोर्टी टू, सिक्स सेवन ज़ा फोर्टी टू होता है, ये तो आप जानते ही हो, six multiply by seven is forty two. अब आंसर में पॉजिटिव आएगा कि नेगेटिव आएगा, तो आप देखोगे कि ये दो नंबर में से एक नंबर ही खाली नेगेटिव है, एक नंबर ही माइनस है, तो माइनस आ जाएगा, तो minus forty two is the answer, correct है। अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं। अब जैसे कि एक क्वेश्चन पूछा है आपको, that is eight minus eight, ठीक है, चलो minus eight multiply by minus six. आप देखोगे यहाँ पे तो दोनों नंबर के पास क्या है, माइनस है, तो पहले नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई कर दो, तो एट मल्टीप्लाई बाय सिक्स होता है फोर्टी एट, एट सिक्स फोर्टी एट, ठीक है। अब दोनों के नंबर के बाद माइनस है, तो हमारा रूल जो हमने पढ़ा था कि अगर दोनों नंबर माइनस में है तो आंसर क्या आता है, प्लस में आता है, पॉजिटिव आता है, क्योंकि ये माइनस मल्टीप्लाई बाय ये माइनस एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं और प्लस में कन्वर्ट हो जाता है, तो यानी कि ये आंसर आएगा सिर्फ और सिर्फ फोर्टी एट, मतलब प्लस फोर्टी एट। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही सिंपल तरीके से हमने एक्सप्लेन किया। एक और टाइप का एग्जांपल्स बता देता हूं, यानी कि सेम नंबर चेंज करके बता देता हूं, ठीक है ना। ये हमने बता दिया plus plus, plus minus, minus plus और ये माइनस माइनस, ठीक है। वैसे ही एक और बता देता हूं, फिर हम लोग आज का लेक्चर स्टॉप करेंगे क्योंकि बहुत ज्यादा सिंपल है, ठीक है, बहुत ज्यादा ही सिंपल है। और आप लोगों के लिए कुछ चलो होमवर्क भी दे दूंगा जाते जाते, ताकि आप लोग भी कुछ प्रैक्टिस कर पाओ। और आने वाले लेक्चर्स में हम लोग आगे जो है वो चीजें जो है वो तो हम लोग पढ़ेंगे, उसमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। तो चलो वन मोर एग्जाम्पल स्टडी करते हैं।
कि एक क्वेश्चन ले लेता हूं, टेन मल्टीप्लाई बाय एट क्या आ जाएगा, दोनों प्लस है, दोनों प्लस है तो पहले नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे, टेन एट होता है एटी और दोनों पॉजिटिव है तो आंसर भी पॉजिटिव आएगा, यानी 80 का 80 ही रहेगा, माइनस नहीं होगा, ठीक है। तो 80 आ गया। सेकंड, अगर मैं एक नंबर पॉजिटिव लेता हूं, लेट सपोज 8 मैंने पॉजिटिव ले लिया और उसके साथ मैंने एक नंबर मल्टीप्लाई किया जो कि निगेटिव है, यानी 8 मल्टीप्लाई बाय माइनस थ्री, तो एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर होता है। लेकिन यहाँ पे आप जब नोटिस करोगे तो एक नंबर माइनस है, तो जब भी कोई दोनों में से एक नंबर माइनस होता है और मल्टीप्लाई हो रहा होता है तो आंसर भी क्या हो जाता है, माइनस में हो जाता है, यानी इसका आंसर क्या आया, माइनस ट्वेंटी फोर। क्या आया, माइनस ट्वेंटी फोर आया, ठीक है। अब तीसरा क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। थर्ड क्वेश्चन किस प्रकार है, बहुत सिंपल है। अब तीसरा क्वेश्चन मैं ले रहा हूं कि पहला जो नंबर है वो मेरा क्या है, निगेटिव है, और दूसरा जो नंबर मैं ले रहा हूं वो मेरा पॉजिटिव है, ठीक है। तो minus seven multiply by eight, तो minus seven multiply by eight आप जब देखोगे तो पहले नंबर को नंबर से मल्टीप्लाई कर लो, सेवन एट जा कितना होता है दोस्तों, फिफ्टी सिक्स होता है, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स होता है। लेकिन आप देखोगे कि ये नंबर निगेटिव है, ये नंबर पॉजिटिव है, यानी एक माइनस एक प्लस, तो जब भी ऐसा होता है एक माइनस होता है तो आंसर में भी माइनस आता है, तो माइनस फिफ्टी सिक्स। कितना सिंपल है, है कि नहीं दोस्तों, कितना सिंपल है। आ रहा है ना अभी रूल्स दिमाग में चल रहा है, चारों रूल्स दिमाग में होने चाहिए तभी आप सॉल्व कर पाओगे। बहुत ईजी है और टाइम नहीं लगता, ज्यादा से ज्यादा दस सेकंड लगता है वो रूल्स को मेमोराइज करने में। रूल्स एक बार आपके दिमाग में छप गया तो यार कितना भी हार्ड क्वेश्चन दे दो, चाहे पच्चीस तीस या फिर ऐसे लाइन वाइज दे दो यार, कितना minus five multiply by minus six multiply by minus seven, कितने भी लंबे लंबे वाले दे दो, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। और आगे जाके हम लोग ये सब चीजें भी पढ़ेंगे, जैसे जैसे थोड़े हायर स्टैंडर्ड में जाएंगे और ज्यादा अच्छी अच्छी चीजें पढ़ेंगे, टेंशन मत लेना, ठीक है। एक लास्ट एग्जाम्पल ले लेता हूं कि minus six multiply by minus five, यानी ये दोनों के दोनों नंबर जो है दोस्तों वो क्या है, निगेटिव है, ये भी माइनस में है, ये भी माइनस में है, तो minus six multiply by minus five is nothing but क्या हो गया, पहले तो सिक्स है ना, नंबर है ना, तो सिक्स मल्टीप्लाई बाय फाइव कितना होता है थर्टी, एंड दोनों माइनस के वजह से वो आंसर पॉजिटिव में ही रहेगा, क्योंकि माइनस और माइनस जैसे मैंने बोला था क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, तो ये आंसर थर्टी ही रहेगा, चेंज नहीं होगा। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि यार आपको ये चीज बहुत ईजिली समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो बस दोस्तों यही था फिर हमारा आज का Lecture video, जिसमें हमने आपको पूरा का पूरा Multiplication सिखा दिया, चाहे वो किसी भी तरीके से पूछो, प्लस प्लस में पूछ लो, माइनस माइनस में पूछ लो, प्लस माइनस में पूछ लो, तो आप कभी भी आराम से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रफ करता हूँ क्योंकि जाते जाते मैं आप लोग को यार कुछ दो से तीन एग्जाम्पल, चलो चार एग्जाम्पल होमवर्क दे देता हूँ, ठीक है ना, क्योंकि आप लोग थोड़ा सा तो एक्टिव रहोगे, क्योंकि आप वीडियोस देखने के बाद फिर आराम करते हो यार, आराम मत करो, थोड़ा सा आराम करना चाहिए, अच्छी बात है, लेकिन वीडियोस जब देख लेते हो तो थोड़ा सा सेल्फ स्टडी भी करो और उस चीज़ के ऊपर, या फिर मैं कभी होमवर्क अगर देता हूं, मैं आपको बहुत कम देता हूं लेकिन देता तो हूं यार, तो वो चीज़ करोगे तो ज़्यादा आपको बेनिफिट करेगा, ठीक है। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं दे रहा हूँ यहाँ पे होमवर्क, यहाँ पे लिख देता हूँ मैं होमवर्क, ये आपको करना है, और ये जो होमवर्क मैं दे रहा हूँ इसके आंसर्स हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना यार, मैं भी चाहता हूँ यार आप लोग कमेंट करो, ठीक है ना दोस्तों, तो फटाफट से कमेंट कर देना। तो पहला आपके लिए सवाल है seven multiply by six is equal to dash, ठीक है। सेकेंड है आपके लिए minus eight multiply by four is equal to dash, ठीक है। फिर तीसरा सवाल है आपके लिए दोस्तों आ, Eight multiply by minus three is equal to dash. And चौथा सवाल आपके लिए यह है दोस्तों, three multiply by minus three multiply by minus six is equal to dash. तो ये चार एग्जाम्पल मैंने लिखा है आपके लिए जो कि अलग अलग तरीके के हैं। चारों एग्जाम्पल के जवाब मुझे आंसर्स कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दिखाइएगा और मैं भी ये देखना चाहता हूँ कितने लोग करेक्ट आंसर दे पाएंगे। एंड मैं एंड मुझे पूरी उम्मीद है यार, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग जो है डेफिनेटली पूरा हंड्रेड के हंड्रेड परसेंट बच्चे करेक्ट आंसर करोगे चारों के चारों क्वेश्चन के, क्योंकि है ये है इतना ईजी, करेक्ट है। तो आज का लेक्चर बस इसी के साथ समाप्त होता है दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि आपको हमारा आज का लेक्चर समझ में आ गया होगा और बहुत ईजीली लगा होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है। वीडियो आपको कैसा लगा है प्लीज अपने कमेंट करके बताना और अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लगा है दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना, अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को फटाफट से शेयर कर देना दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को Subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को Subscribe कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.